Hello Friends, मैं ganesh purohit एक बार फिर अपने YouTube channel ADP tech trainer में एक नए सब्जेक्ट के ऊपर आप लोगों के साथ हाजिर हूं। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है quality inspection report. दोस्तों, quality inspection report part या प्रोडक्ट की होती है। अगर हम inspection report की बात करें तो inspection report वो सर्टिफिकेट है जो ये डिसाइड करता है कि इस पार्ट या प्रोडक्ट को नेक्स्ट ऑपरेशंस में क्वालिफाई करना है या नहीं करना। उस दोस्तों, आज हम इसको समझने वाले हैं। Inspection report जो है हर डिपार्टमेंट में किसी ना किसी तरीके से यूज होती है, चाहे वो Quality, Quality में तो इसका मेन रोल है ही, एनपीडी में, न्यू पार्ट डेवलपमेंट में, Marketing में, Sales में, Purchase में, डेवलपमेंट में, कई बार स्टोर में भी इसका यूज होता है। तो ये आज हम समझते हैं कि inspection report है क्या और इसके approval steps कौन-कौन से हैं। दोस्तों, एक बार फिर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अब Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ इसको Subscribe कर लीजिए और bell icon को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके। दोस्तों, मेरी जो और Quality रिलेटेड वीडियो हैं, अगर आप उसको कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। इंस्पेक्शन के ऊपर मैंने वीडियो अपलोड की हुई है, रेड बिन एनालिसिस के ऊपर की हुई है, rework and repair का क्या प्रोसेस है, आईएटीएफ की क्या गाइडलाइन है रिवर्क करने के लिए और रिपेयर करने के लिए, इसके ऊपर भी की हुई है। Defect and defective पार्ट्स कौन से होते हैं, कब कोई defect defective part defective product में कन्वर्ट हो जाता है, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो लोड की हुई है दोस्तों। और DPMO, DPU और ppm, इसके ऊपर भी मेरी एक वीडियो है। ppm part per million quality management में कितना रोल कर प्ले करता है, इसके ऊपर मेरी वीडियो है दोस्तों। अगर इन कंसेप्ट को आप क्लियर करना चाहते हैं तो प्लीज़ इन वीडियो को आप देखिए, मेरे इस चैनल में आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, जिसका सब्जेक्ट है approval step of inspection report. दोस्तों, inspection report में मेजर चार सिग्नेचर होते हैं। पहला होता है इंस्पेक्टेड बाय, किसने इंस्पेक्ट किया है। दूसरा होता है चेक्ड बाय, फिर वेरीफाइड बाय और अप्रूव्ड बाय। तो इसको आज हम वन बाय वन समझने वाले हैं कि ये क्या है और इसके लिए कौन-कौन से स्किल की ज़रूरत है इन लोगों के लिए जो लोग इसके ऊपर साइन कर रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों, इंस्पेक्टेड बाय, जो Quality पर्सन इंस्पेक्ट कर रहा है उसकी कौन-कौन सी स्किल होनी चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों पॉइंट नंबर वन है कि good handwriting for clarity of written observation. उसकी राइटिंग जो है वो क्लियर होनी चाहिए ताकि वो ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन जो वो रिपोर्ट्स में मेंशन कर रहा है सभी लोग उसको उसी तरह पढ़ें। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसकी राइटिंग जो ऑब्जर्वेशन है उसमें क्लियरिटी होनी चाहिए। सेकंड उसका जो स्किल है वो होना चाहिए handling of part during inspection. दोस्तों पार्ट की हैंडलिंग कैसे करनी है इंस्पेक्शन के दौरान, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डेंट या स्क्रैच तो नहीं लग जाए, या कोई Specific सरफेस ट्रीटमेंट का पार्ट है, प्लेटिंग का है या पाउडर कोटिंग का है, तो उसको कैसे हैंडल करना है, इसकी उसको ट्रेनिंग होनी चाहिए। इंस्पेक्टेड बाय वो जो पर्सन है, वो जो व्यक्ति है जो इंस्पेक्ट कर रहा है, उसमें train for use all inspection instruments, machines and testing equipment. Inspection की इंस्ट्रूमेंट्स हो, मशीन्स हो या टेस्टिंग इक्विपमेंट है, उसको मैं वो ट्रेंड होना चाहिए ताकि उसकी ऑब्जर्वेशन के बेस पे ही नेक्स्ट साइन होने वाला है। Knowledge of reading of drawings, drawing की उसको अच्छी समझ होनी चाहिए। नॉलेज ऑफ स्टैंडर्ड टॉलरेंस, बहुत ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टैंडर्ड टॉलरेंस के ऊपर कई लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में रहते हैं। स्टैंडर्ड टॉलरेंस का उसको नॉलेज होना चाहिए, और वो भी रॉ मटेरियल कमोडिटी के और प्रोसेस के वाइज, हर एक प्रोसेस का या रॉ मटेरियल कमोडिटी का स्टैंडर्ड जो है टॉलरेंस वो अलग अलग डिफाइंड होती हैं, उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए। कहीं ऐसा नहीं हो कि हम रबड़ का पार्ट को इंस्पेक्ट कर रहे हों और मशीनिंग की टॉलरेंस, स्टैंडर्ड टॉलरेंस उसमें यूज़ कर रहे हों, तो इसकी इसका नॉलेज उसको होना चाहिए दोस्तों। और Awareness of testing. अब ये सारे जो स्किल्स हैं इंस्पेक्टेड बाय जो इंस्पेक्ट कर रहा है उसके पास होने चाहिए। अब जो इस इंस्पेक्शन को चेक कर रहा है तो सबसे पहले तो वो क्या है कि एप्लीकेशन, वो उसको किस किस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए। सबसे पहले application of inspection instrument, machines and test equipment, उसको ये मालूम होना चाहिए कि उस इंस्पेक्शन इंस्ट्रूमेंट्स का, मशीन्स का, टेस्टिंग का एप्लीकेशन क्या है। जो डायमेंशन या जो पैरामीटर्स, जो टेस्ट प्रोडक्ट के ऊपर किए गए हैं उनमें सही मशीन्स इंस्ट्रूमेंट यूज हुआ है और उसी की ये रीडिंग है। सेकंड स्किल है दोस्तों कि Specific customer requirements, अगर कोई कस्टमर की Specific रिक्वायरमेंट है तो क्या वो भी उस Inspection report में मेंशन की गई है जो कस्टमर ने हमें दी है। Well knowledge of process of making parts, उसको प्रोसेस की मैन्युफैक्चरिंग का नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा पार्ट किस प्रोसेस में बन रहा है, उसकी रॉ मटेरियल कमोडिटी कौन सी है और उसका इम्पैक्ट ड्यूरिंग प्रोसेस क्या होता है। स्टैंडर्ड ऑफ ड्राइंग्स, ड्राइंग का अच्छा ज्ञान होना चाहिए, ड्राइंग के ऊपर उसको स्टैंडिंग अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए दोस्तों, ताकि उसको मालूम हो कि कौन सी डायमेंशन रेफरेंस है और कौन अगर सिंबल दिया हुआ है तो वो क्या दर्शाता है ड्राइंग में, उसका उसको अंडरस्टैंडिंग उसको होनी चाहिए। यूज ऑफ स्टैंडर्ड टॉलरेंस, स्टैंडर्ड टॉलरेंस का ज्ञान उसको होना चाहिए कि इंस्पेक्ट जिस बंदे ने किया है, उस रिपोर्ट को बनाया है, ऑब्जर्वेशन नोट की है, क्या उसने सही टॉलरेंस को यूज़ किया, स्टैंडर्ड टॉलरेंस के चार्ट को ही रिफर किया है या नहीं। नेक्स्ट है दोस्तों train in testing requirement and operating related machines. वो जितनी भी टेस्टिंग मशीन्स हैं, उस ऑपरेटिंग मशीन्स हैं, उनमें ट्रेन होना चाहिए ताकि वो इंस्पेक्ट बाई जो इंस्पेक्शन कर रहा है उसको ट्रेनिंग दे सके। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों वेरीफाइड बाई। वेरीफाइड बाई में कौन कौन जो आदमी सिग्नेचर कर रहा है उसके पास मिनिमम क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, क्या स्किल होनी चाहिए, उस पर एक निगाह डालते हैं दोस्तों कि सबसे पहले है कि knowledge and technical understanding of automotive process components and manufacturing techniques. सबसे पहला उसका ये पॉइंट उसको क्लियर होना चाहिए, इसका ज्ञान होना चाहिए। सेकंड नंबर है fit and function of part applications. जिस पार्ट का या जिस प्रोडक्ट का आप इंस्पेक्शन रिपोर्ट वेरीफाइड कर रहे हैं, इंस्पेक्शन रिपोर्ट वेरीफाई कर रहे हैं, उसका फिट एंड फंक्शन में क्या एप्लीकेशन है उसकी क्लियरिटी होनी चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों fit function durability impact on application on parts. यदि कोई डायमेंशन उसमें एज पर ड्राइंग नहीं है तो वो क्या फिट फंक्शन या ड्यूरेबिलिटी इम्पैक्ट में उस एप्लीकेशन में डालने वाली है उस पार्ट में, तो उसका भी उसको नॉलेज होना चाहिए। Specific customer requirement if any given by customer, अगर Specific रिक्वायरमेंट दी हुई है कस्टमर ने तो इनको उस चीज़ का मालूम होना चाहिए और क्या वो ऑब्जर्वेशन आपकी इंस्पेक्शन रिपोर्ट में रजिस्टर्ड हो गई है, इसको क्रॉस वेरीफाई करना चाहिए। defect and defective क्लियरिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है दोस्तों। कोई भी पार्ट किसी भी डिफेक्ट की वजह से डिफेक्टिव हो सकता है और वो डायमेंशन के ऊपर डिपेंड करता है, इसीलिए वेरीफाइड में जो सिग्नेचर कर रहा है उसको ये मालूम होना चाहिए कि अगर पार्ट में कहीं डायमेंशनल डिवीजन है, वो एज पर ड्राइंग नहीं है, वहां पर मेंशन किया है, तो क्या उसका इम्पैक्ट defect and defective के ऊपर भी आ रहा है प्रोडक्ट के ऊपर। फाइनल दोस्तों ये देखते हैं अप्रूव्ड बाय। अप्रूव्ड बाय जो फाइनल सिग्नेचर करता है दोस्तों, जब सब कुछ ठीक है तो इसमें ये जो सिग्नेचर है just like a official requirement है कि रिपोर्ट के ऊपर सिग्नेचर होनी चाहिए। इनकी इंपॉर्टेंस तब बढ़ जाती है जब कोई पार्ट एज पर ड्राइंग नहीं होता या कहीं डिविएशन होती है या फिर कोई डायमेंशन वो एज पर ड्राइंग अचीव नहीं हो रही है। ये सारी चीज़ें जब डिफर होती हैं तब इनकी इंपॉर्टेंस जो है, सिग्नेचर की इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ जाती है। अब फाइनल अप्रूवल जो देते हैं, जिसको अप्रूव बाय के ऊपर जो सिग्नेचर कर रहा है, जो साइन कर रहा है, उसके ऊपर दोस्तों सबसे पहला उसको नॉलेज ये होना चाहिए, उसको भी इसका पता होना चाहिए कि knowledge of technical understanding of automotive process component manufacturing technique, तभी वो सही डिसीजन ले पाएगा कि उस प्रोडक्ट को अप्रूव करना है, पास करना है या फेल करना है। सेकंड है कस्टमर के रिक्वायरमेंट्स का पता होना चाहिए। Result impact in final product, क्या कोई डायमेंशन जो एज पर ड्राइंग नहीं है उसका इंपैक्ट फाइनल प्रोडक्ट में आ सकता है, या फिर क्या उसकी वजह से हमारा मार्केट वारंटी क्लेम रिटर्न बढ़ सकता है, इसका भी ध्यान उनको रखना है जो कि अप्रूव के ऊपर साइन कर रहे हैं। ppm impact of this lot in final product, अगर हम इस प्रोडक्ट को इस छोटी सी डेविएशन के साथ पास करते हैं तो क्या हमारा ppm इंपैक्ट तो नहीं बढ़ रहा इस लॉट की वजह से, अगर हम इसमें डेविएशन से पास कर देते हैं, या फिर इसको जो ये मेजर डिफरेंस आए हैं इसको एक्सेप्ट करके इसको यूज के लिए अप्रूवल दे देते हैं। Need support from supplier quality to improve process, ये डिसाइड करना कि ये जो रिपोर्ट्स मेरे पास है या अप्रूव में जो सिग्नेचर कर रहा है उनके पास आई हुई है, इस प्रोसेस में क्या हमारी Quality, सप्लायर Quality की ज़रूरत है सप्लायर को इम्प्रूव करने के लिए, उसके प्रोसेस को इम्प्रूव करने के लिए या उन टेक्निकल सपोर्ट देने के लिए, ये भी यहाँ पर ही डिसाइड होता है। Impact cost of quality if pass by deviation, दोस्तों कॉस्ट ऑफ Quality के ऊपर मैंने पहले ही वीडियो अपलोड की हुई है, आप उसको समझ सकते हैं, उसमें डिटेल्स में आपको पता लग जाएगा कि कॉस्ट ऑफ Quality कितने तरह की होती है और क्या गुड Quality होती है, कॉस्ट होती है, क्या बैड Quality कॉस्ट होती है, इसकी क्लैरिटी आपको उस वीडियो से मिल जाएगी। बट जो अप्रूव कर रहा है उसको ये क्लियर होना चाहिए कि यदि हम इस लॉट को डिवीज़न में पास करते हैं तो इसका इम्पैक्ट कॉस्ट ऑफ Quality के ऊपर तो नहीं आने वाला। नेक्स्ट है दोस्तों, can allowed rework and product, क्या इस प्रोडक्ट को अलाउ कर सकते हैं कि इसमें रिवर्क हो जाए या रिपेयर्ड हो जाए, वो भी IATF की गाइडलाइंस जो हैं 8.7.1.4, 8.7.1.5 के अगेंस्ट क्या हम इसको अलाउ कर सकते हैं, इसका डिटेल्स दोस्तों इसकी भी वीडियो अपलोड है, इसके आप इसको समझ सकते हैं। ये जजमेंट भी जो फाइनल अथॉरिटी है अप्रूव्ड बाय उसी को लेना होता है।
एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट है कि इन सारी चीज़ों को रिव्यू करने के बाद वो अपनी रिपोर्ट्स में ये भी देखता है कि कहाँ कहाँ पर लैगिंग है, क्या इंस्पेक्शन में, इंस्पेक्ट बाय में कहीं कमी है, चेक्ड बाय में कमी है या वेरीफाइड बाय में कोई इस तरीके तो नहीं है जिसमें अप्रूवल, जिसका अप्रूवल लेना पड़ेगा। किसका? कि approval for budget if required any special instrument. अगर कोई स्पेशल इंस्ट्रूमेंट का अप्रूवल लेना है या फिर टेस्टिंग मशीन्स का लेना है या फिर स्पेशल ट्रेनिंग टू टीम, कोई स्पेशल ट्रेनिंग देनी है किसी ऑब्जर्वेशन को करने के लिए या किसी इंस्पेक्शन को करने के लिए, तो उसका बजट का अप्रूवल, अप्रूवल भी अप्रूव्ड बाय के ऊपर जो सिग्नेचर करता है उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि टीम अपग्रेड हो सके, इंस्ट्रूमेंट अपग्रेड हो सके और हमारे पास मशीनिंग अपग्रेड हो सके। दोस्तों इन सारी चीज़ों के ऊपर inspect by, checked by, verified by, approved by, हर एक आदमी अपना एक रोल प्ले करता है और उस रोल के पीछे जो स्किल्स होनी चाहिए वो मैंने आपको इसमें बताई हैं। लास्ट में क्या होता है कि इन सारे जजमेंट के ऊपर एक टैग इशू होता है, जजमेंट टैग, कि क्या वो पास है जिसको एक्सेप्टेड कहते हैं, क्या वो कंडीशनली है या फिर वो रिजेक्टेड है। अगर वो पास है एज पर Quality या एक्सेप्टेड किया कर दिया गया है तो उसको स्टॉक में मूव कर दिया जाता है, स्टॉक में ऐड कर दिया जाता है फॉर नेक्स्ट ऑपरेशन के लिए। अगर कंडीशनली एक्सेप्टेड है तो साइन करता है हमारा Quality, supplier quality, supplier quality और सप्लाई के साथ एग्रीमेंट होता है कि इस बार तो हमने इसको कंडीशनली कर लिया, बट नेक्स्ट ऑपरेशंस में आपको इसको इम्प्रूव करना होगा, उसका इम्प्रूवमेंट प्लान आपको हमारी सप्लायर Quality को देना होगा। ये येलो टैग में आता है जब हम इसको कंडीशनली अप्रूव करते हैं। लास्ट टैग है दोस्तों, रेड टैग यूज करते हैं रिजेक्टेड। रिजेक्टेड में एक मेजर जो एक्शन होता है वो नॉन कंफर्मेंस रिपोर्ट रिलीज करते हैं हम सप्लायर को और उससे एक डिटेल प्लान्स बनाते हैं, उसके प्रोसेस को ऑडिट करते हैं कि कहाँ ये गैप आ गया और जो वो लॉट है उसको स्क्रैप करना है या सॉर्ट करना है, इसका डिसीजन मैनेजमेंट देती है। Thank you, thank you for watching दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसको Like कीजिए, शेयर कीजिए और अगर कहीं कोई गलती है या कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए या कोई नई वीडियो आपको चाहिए मेरी इस लैंग्वेज में, इस स्टाइल में, तो आप प्लीज़ comment करके आप मुझे बताइए। और Subscribe अगर अभी भी आपने इस वीडियो को नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों Subscribe करके bell icon प्रेस कर दीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you, thank you दोस्तों।